Good evening everybody and welcome to Kreatryx channel, my dear friends. We are here, we are live with another lecture of Power System Lakshya GATE twenty twenty-two batch. तो बेटा पावर सिस्टम के आखिरी पड़ाव पे हम लोग आ गए हैं और आज हम बात करेंगे अदर पावर प्लांट्स की, यानी हम ये बात करेंगे और कौन कौन से पावर प्लांट्स हैं जो कि यूज किए जाते हैं, उनके क्या फीचर्स हैं, उनके क्या कंपोनेंट्स हैं, इस बारे में बात करेंगे। अभी तक तीन मैं कवर कर चुका हूं, thermal, hydro electric and nuclear. अब बाकियों के बारे में बात करेंगे। तो let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got A I R one twice in GATE in twenty fourteen and twenty eighteen. I was awarded President of India Gold Medal in the year twenty thirteen when I graduated from I I T Indore. Till date, I have trained more than one lakh student in the online and the offline classes and presently working as a director at Unacademy for GATE department. Now my dear friends, ये तो आप लोग मेरे बारे में जानते ही हो, बट बेटा what matters the most is कि आप लोगों के लिए दिन रात अनअकैडमी नए नए और टॉप एजुकेटर्स को लेके आता है ताकि आप तक फ्री एजुकेशन बेस्ट फॉर्म में पहुंचाई जा सके और जिन बच्चों के पास रिसोर्सेज नहीं भी हैं वो भी एक बार के लिए इमेजिन कर पाएं कि वो लोग भी एक बेहतरीन रैंक ला सकते हैं, और ऐसा मुमकिन सिर्फ और सिर्फ करता है अनअकैडमी। अब इसके साथ साथ यार हमारे फ्री इनिशिएटिव जो हैं यूट्यूब के साथ साथ अनअकैडमी ऐप पे भी मिलते हैं, तो आप लोग ना ऐप डाउनलोड करो प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से, फिर किसी भी फ्री इनिशिएटिव को एक्सेस करने के लिए कोड लगा देना अंकित ई एस ई। अब देखो यार, इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी प्लस पे आते हो तो आपको क्या मिलेगा, इंडिया के सभी टॉप एजुकेटर का लाइव क्लास, कॉम्प्रिहेंसिव के साथ क्रैश कोर्स, और कंटेंट के नाम पे मिलेगा daily assignment, weekly quiz, test series और क्वेश्चन बैंक। इनमें अगर कहीं डाउट रह गया तो डाउट भी क्लियर किया जाएगा और एक सब्सक्रिप्शन में सारे बैचेस मिल जाएंगे, बार बार पेमेंट की जरूरत नहीं है। One year, two year, three year, foundation, placement, semester, interview, P S U, A E. और कोई बैच या क्लास छूट गई तो you can watch it recorded. लेकिन इससे भी जो अगर आगे जाना चाहते हो then go with iconic. ये सब आइकॉनिक में मिलेगा, साथ ही मिलेगा एक पर्सनल कोच जो कि है गेट और ई एस ई रैंकर, वो आपको गाइड करेगा डेली बेसिस पे कि कैसे तैयारी करना है। जब जब आप कहीं पे अटकोगे, फंसोगे, आपका हाथ थाम के आपको निकाला जाएगा। टीचर्स आपको पर्सनली गाइड करते हैं स्टडी बूस्टर सेशन में। इवन आपके टेस्ट का भी सेपरेट एनालिसिस आपको दिया जाता है जहां आपको बताया जाता है आपकी खूबियां और खामियां। इसके अलावा आपको स्टडी मटेरियल एक्स्ट्रा मिलता है और एक डेडिकेटेड टीम मिलती है जो कि आपका डाउट इमीडिएटली आंसर करती है। अब देखो, अगर यहाँ पे आप कोड लगाते हो ना मेरे भाई अंकित ई एस ई, तो पहले तो सब्सक्रिप्शन इतना अमेजिंग, तो सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है, आपको मिल जाता है टेन परसेंट का डिस्काउंट। इसके अलावा आपके दिमाग में अगर ये आ रहा है कि सर यूट्यूब के होते हुए प्लस की क्या जरूरत, तो बेटा प्लस पे आपको ना एक सीरियस एनवायरनमेंट मिलेगा, रेगुलरिटी मिलेगी, रोज आपको नोट्स मिलेंगे, क्वेश्चन मिलेंगे डेली के, और आपको एक बच्चों का एक ऐसा ग्रुप मिलेगा जो कि सीरियसली सब रैंक निकालना चाहते हैं। अब इस ग्रुप के साथ जब आप डेली बेसिस पे कंपीट करते हो तो आपकी ग्रोथ होना कंपलसरी होता है। वहीं यूट्यूब एक ओपन प्लेटफॉर्म होने की वजह से सबके लिए एक्सेसिबल है, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ऐसे भी अटेंड करते हैं which are not serious enough, तो वो स्पैम करते हैं, आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं, लेक्चर की क्वालिटी बिगाड़ते हैं। इसीलिए what I would recommend is come to Plus and experience what actually learning is. तो वहां आपको समझ आएगा कंसेप्ट किस लेवल पे सीखा जा सकता है। अब यार जो बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते सब्सक्रिप्शन, उनके लिए अनअकैडमी कॉम्बैट लेके आ रहा है इस संडे यानी कल ग्यारह बजे स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट हो रहा है, तो आप लोग इसका हिस्सा बनिए। इसके लिए अनअकैडमी ऐप पे टेस्ट में जाके कॉम्बैट पे एनरोल कीजिए और वहां कोड लगा देना अंकित ई एस ई। अब हमारा ये नया बैच स्टार्ट हुआ यार, जिसके अंदर हमारा एनालॉग चल रहा है अभी सुबह सात बजे, इकतीस तारीख से रात को साढ़े आठ बजे विशाल सर कंट्रोल लेके आ रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाएंगे ताकि आप मैक्सिमम बेनिफिट ले पाएं। इसके अलावा अंकित ई एस ई कोड से अगर आते हो बेटा तो वन ईयर फीस होगा twenty seven two twenty five, eighteen months thirty four six fifty, two years thirty nine six hundred. Two year के लिए जाना, per month cost will be minimum और आप विदाउट इंटरेस्ट ई एम आई पे भी ले सकते हैं। इसके अलावा अंकित ई एस ई से आइकॉनिक वन ईयर का आपका कितना होगा forty five two twenty five, two year sixty six six hundred. Again go with two year, आपका पर मंथ कॉस्ट मिनिमम रहेगा और आप विदाउट इंटरेस्ट ई एम आई पे भी ले सकते हैं। ठीक है, चलो यार तो आ जाते हैं हम लोग आज अदर पावर प्लांट्स पे। That is the first आज ले रहा हूं गैस टरबाइन पावर प्लांट। बेटा जितेंद्र मैं सारी पी डी एफ कल डाल दूंगा बेटा, आज पावर सिस्टम खत्म हो जाएगा, you will get all the P D Fs, ठीक है, don't worry about it. तो गैस टरबाइन पावर प्लांट की आज बात करते हैं। अब गैस टरबाइन पावर प्लांट के अंदर क्या होता है, एक सिंपल सी बात है, नाम से समझ आ रहा है, gas turbine is used as a prime mover, prime mover for electrical power generation. ठीक है, अब हमने थर्मल पावर प्लांट के अंदर क्या किया था, हमने फ्यूल को कंबस्ट किया था, उससे पानी को उबाला था, पानी को स्टीम बनाया था और उस स्टीम से हमने टरबाइन को चलाया था। बेटा मैं आपको बता देता हूं वीडियो बुक को क्या हुआ है, वीडियो बुक थोड़ी सी बीमार हो गई है, उसका इलाज चल रहा है, जैसे ही इलाज हो जाएगा दोबारा आपको दिखेगी। चलो बेटा कौन क्या बोल रहा है इस सब में तुम उलझे रहो और मुझे पढ़ाने दो, है ना। तो थर्मल पावर प्लांट में हमने पानी को गर्म करके स्टीम बनाया, स्टीम से हमने टरबाइन चलाया। लेकिन बेटा यहां ऐसा नहीं करते, यहां पे डायरेक्टली जो कंबशन से गैस पैदा होती है उसी से प्राइम मूवर को चलाया जाता है। समझ रहे हो, जो गैस पैदा होती है उसी से प्राइम मूवर यानी टरबाइन को रन करते हैं। तो यहां पे working gas expands and heat energy is converted to kinetic energy. Heat energy kinetic energy में कन्वर्ट होती है और फिर ये टरबाइन को रोटेट कराते हैं जिससे शाफ्ट आपका रोटेट करता है। यहां पे देखो गैस टरबाइन की एफिशिएंसी का फिगर याद रखना, बत्तीस से अड़तीस percent, that is the efficiency of the gas turbine. अब स्कीमेटिक पे आते हैं, देखो जरा स्कीमेटिक अगर देखें, देखो यहां पे फ्यूल ऑयल आया, ऑयल का आपने कंबशन किया, ऑयल के कंबशन से जो गैसेस निकली वो गैसेस आपने कहां भेजी, वो गैस आपने भेजी गैस टरबाइन पे। टरबाइन ने चलाया ऑल्टरनेटर को, ऑल्टरनेटर से क्या मिल गया आपको, ऑल्टरनेटर से मिल गई इलेक्ट्रिकल एनर्जी। अब यहां पे जो गैसेस वेस्ट गैसेस हैं, जो गैसेस यूज हो चुकी हैं, वो आपको एग्जॉस्ट करनी पड़ेंगी, यानी कि बाहर निकालनी पड़ेंगी, बाहर निकालनी पड़ेंगी। अब यहां पे देखो कंबशन के लिए ऑयल के साथ साथ और क्या लगता है, एयर। आप लोग जानते हो बिना एयर या ऑक्सीजन के कंबशन नहीं हो सकता, इसीलिए एयर जो आप एटमॉस्फेयर से लोगे उसे फिल्टर करके फिर कंबशन चेंबर में डाला जाएगा। एटमॉस्फेयर से आने वाली एयर उससे हम कंबशन चेंबर में डालेंगे। अब देखो working compressor used in gas turbine, compressor is of rotary type, यानी रोटेटिंग कंप्रेसर है, वो रोटेट कर करके गैस को कंप्रेस करेगा तब वो उसको कंबशन चेंबर में डालेगा। Filter removes the dust from air intake, ये तो ऑब्वियस है, फिल्टर डस्ट निकालेगा। Combustion chamber has a chamber in which air is injected, fuel is injected, burnt in stream of air supplied. Simple सी बात है, कंबशन में क्या करोगे, एयर की प्रेजेंस में फ्यूल का कंबशन करोगे। Gases of combustion pass over turbine blade, expand and result in rotation, expand and result in rotation, तो रोटेट कराती हैं। ऑल्टरनेटर जो टरबाइन से जुड़ा है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी पैदा करता है। तो भाई ये जो मैंने आपको सारे स्टेप बताए हैं, सारे स्टेप वन बाय वन लिख दिए गए हैं ताकि आपके पास नोट्स की फॉर्म में अवेलेबल रहे। अब फ्यूल कौन से यूज होते हैं, तो देखो यहां पे जो प्रोडक्ट ऑफ कंबशन है ना, ये मिनिमम मैटर होना चाहिए। मिनिमम मैटर का मतलब है इसके अंदर मिनिमम पार्टिकल्स होने चाहिए, वरना जब आप एटमॉस्फेयर में छोड़ोगे तो पार्टिकल एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन पैदा करेंगे, तो they must have minimum particle, ठीक है। तो you can use coal of peat, coal of peat, लेकिन यहां आपको ऐश का प्रॉब्लम आएगा, ठीक है।
ऐश का प्रॉब्लम आएगा। कैरोसिन ले सकते हो, डीजल ऑयल ले सकते हो, रेजिडुअल ऑयल ले सकते हो, बट इन सब का कॉस्ट हाई है। तो यहां पे आप नेचुरल गैस का यूज कर सकते हो। किसका? नेचुरल गैस का। तो सॉलिड फ्यूल भी हो सकता है, लिक्विड फ्यूल भी हो सकता है, गैसियस फ्यूल भी हो सकता है। आप तो जानते हो ना कि नेचुरल गैस बहुत सस्ती पड़ती है, है ना। सी एन जी पे जो चलाते हैं आजकल व्हीकल्स दिल्ली के अंदर, तो बहुत ज्यादा पॉल्यूशन मिनिमाइज करने के लिए, तो you can use natural gas. Selection of site, अब देखो यार ये तो फैक्टर कॉमन होते हैं। लोड सेंटर से कितना दूर है उतनी लंबी वायर लगेगी, लैंड अवेलेबल है या नहीं, जमीन चाहिए, फ्यूल चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, पॉपुलेटेड एरिया से थोड़ा सा डिस्टेंस होना चाहिए, और टाइप ऑफ लैंड। नितिन बेटा ये सब जनरल नॉलेज है, गैस टरबाइन बड़ी कौन सी है छोटी कौन सी है तो गूगल कर लिया करो, इसमें कोई लॉजिक थोड़ी है। मेरिट, सिंपल है डिजाइन भैया, यहां ना तो बॉयलर चाहिए ना तो हीट एक्सचेंजर चाहिए, सीधे जो गैसेस बन रही है उन्हें टरबाइन पे छोड़ना है। रिलायबल है, ठीक है, वियर एंड टीयर नहीं होता है। लिबरेशन सिस्टम सिंपल है, गैस टरबाइन से एटमॉस्फेयर में छोड़ दो। क्लीन एग्जॉस्ट, ये डिपेंड करता है आप कौन सा फ्यूल जला रहे हो, एग्जॉस्ट क्लीन होगा अगर नेचुरल गैस यूज किया। कॉम्पैक्ट है, साइज ऑब्वियसली कम है, इनिशियल कॉस्ट कम है और स्टैंड बाय लॉसेज नहीं है। स्टैंड बाय मतलब जब ये खाली खड़ा रहेगा, वर्किंग नहीं होगा, तो भी इसके अंदर लॉसेज नहीं आएंगे। डीमेरिट्स, इसका आउटपुट कम होता है, एफिशिएंसी कम होती है और नॉइजी होता है। ये तीन तरह के इसके डीमेरिट्स आते हैं। आ जाओ अब अगले पे, ऐसे ही आज फटाफट चलेंगे। सोलर पावर प्लांट, आज के टाइम में यार मतलब India is one of the best countries when it comes to the solar power. मतलब हम लोग कहीं ना कहीं पायनियर हैं जो इस टेक्नोलॉजी को इतनी तेजी से पुश कर रहे हैं जो शायद ही कोई और देश ऐसा कर रहा हो। बाकी देशों का सोलर पावर पे इतना फोकस नहीं है बेटा, लेकिन इंडिया एक ऐसा देश है जो इक्वेटर के पास पड़ता है, तो we receive sunshine for the most part of the year. ज्यादातर ईयर में हमारे पास सूरज की रोशनी अवेलेबल होती है, जिसका हम मैक्सिमम फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं in the form of the solar power. अब सोलर देखो, सन कितना एनर्जी रेडिएट करता है, देख रहे हो आप लोग मेगावाट में बात करते हुए टेन की पावर ट्वेंटी मेगावाट की बात हो रही है, टेन की पावर ट्वेंटी आएगा बेटा नितिन, डीजल भी आएगा। अगर नब्बे प्रतिशत एनर्जी रिफ्लेक्शन में लॉस्ट भी हो गई तो उसका बेटा दस परसेंट भी दस परसेंट भी बहुत ज्यादा है। नब्बे परसेंट एनर्जी लॉस्ट होने के बावजूद आप ये सोचो इसका टेन परसेंट कितना ज्यादा आएगा, टेन परसेंट। इवन मैं कह रहा हूं आपने वन परसेंट भी यूज कर लिया तो भी बहुत बहुत ही ज्यादा है।
ठीक है, तो बेटा यहां पे what I would say कि इतनी एनर्जी इतनी एनर्जी आप हार्नेस कर सकते हो, this much energy can be harnessed. ठीक है, तो यहां पे इसका मतलब, इतनी एनर्जी का मतलब है सत्रह मिलियन टन ऑफ कोल। सूरज से जितनी एनर्जी आप बना सकते हो that is equivalent to seventeen million ton of coal. Rajat बेटा आप स्पेस वेक्टर पीडब्ल्यूएम का यूज कर सकते हो। चलो स्कीमेटिक एंड वर्किंग। अब क्या होता है, सूरज की जो रोशनी है बेटा सबसे पहले उसे कलेक्ट करना जरूरी है, उसे कलेक्ट करके फोकस करना जरूरी है, जिसके लिए लार्ज पैराबोलिक कलेक्टर का यूज किया जाता है, लार्ज पैराबोलिक कलेक्टर। अब ये जो सोलर एनर्जी है इससे फ्लूइड को हीट करो, इससे फ्लूइड को वापस क्या बना दो, स्टीम। और आगे तो भैया आपके बाएं हाथ का खेल है, एक बार स्टीम बन गई, टरबाइन चला लो, टरबाइन चल गई तो जनरेटर तो पावर दे ही देगा। तो बेटा ये सोच लो हमारा एकमात्र ऑब्जेक्टिव क्या है पावर जनरेशन में, पानी उबालना, पानी उबालना। अभी अपने घर वालों को बताओगे वो कहेंगे बेटा, मम्मी कहेंगी हम तो गैस पे उबाल देते पानी, तुम कहाँ इतने बड़े बड़े सामान लगा रहे हो, ये लोग गैस पे उबल जाएगा पानी। तो यही है, मतलब देसी तरीका है, पानी उबालेंगे, टरबाइन चलाएंगे, बिजली बनाएंगे, है ना। तो देखो यहां पे दिखाया है सोलर कलेक्टर है, सोलर कलेक्टर है जिससे कि हम हीट को किसमें भेज रहे हैं, बॉयलर में। बॉयलर से क्या पैदा हो रही है, स्टीम पैदा हो रही है, जिससे टरबाइन चल रही है। बॉयलर के अंदर हीट के साथ साथ बेटा पानी जाना भी तो जरूरी है। पानी कैसा जाएगा, फीड वाटर, फीड वाटर। और जो स्टीम पैदा होगी उसे कंडेंस करके क्या कर दोगे, वापस से पानी बना दोगे। ठीक है रजत बेटा, वो जो सोलर पैनल है ना वो अलग चीज है, सोलर पावर प्लांट नहीं हुआ वो। सोलर पैनल क्या होता है, सोलर पैनल आप एक छोटा सा अपने पर्सनल यूज के लिए भी लगा सकते हो, है ना। चलो क्या है, मेरा पैकेज कितना था बेटा, दस से ग्यारह लाख का। Solar collector, a solar collector absorbs the incident solar radiation and converts into useful heat energy. ठीक है, यही तो हम बोल रहे हैं। सोलर पैनल क्या करेगा, सोलर एनर्जी लेगा और उसे यूजफुल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, जिससे पानी गर्म कर लो, एयर गर्म कर लो, कोई गैस गर्म कर लो। ठीक है संजॉय बेटा, ये तो जल्दी बताएंगे क्या स्टेप होगा। Surface of solar collector should have high absorption and low emission, high absorption and low emission. ठीक है, सूरज की जो लाइट आ रही है ना, सूरज की जो किरणें गिर रही हैं, उसे वापस ना भेज दे, उसे अपने अंदर ले ताकि पानी गर्म कर पाए। देखो ये दिखाया ना, सनलाइट कलेक्ट हो रही है, सनलाइट कलेक्ट हो रही है और यहां पे वाटर टैंक में आप पानी को गर्म कर रहे हो।
ठीक है, फ्लैट प्लेट कलेक्टर, जैसा आपने अभी बोला कि फ्लैट प्लेट का यूज होता है सर, रेक्टेंगुलर होता है। यहां पे बेटा जब आपको सौ डिग्री से कम का टेम्परेचर चाहिए तब आप क्या कर सकते हो, फ्लैट प्लेट का यूज कर सकते हो। सोलर में देखो पैराबॉलिक क्यों यूज किया, पैराबॉलिक क्या करता है ना, सारी लाइट को फोकस करा लेता है। जैसे आप बचपन में ऑप्टिक्स में कॉनकेव, कॉन्वेक्स ये सब सरफेस पढ़ते थे ना, पैराबॉलिक का फायदा ये है कि वो कलेक्ट करता है। अच्छा, आपने ये नहीं देखा, आपने ये नहीं देखा जो आपका डिश एंटीना लगता है वो भी पैराबॉलिक शेप का होता है। उस पे जितना भी सिग्नल आता है वो उसे रिफ्लेक्ट करके उसके आगे एक टॉर्च जैसी लगी रहती है ना, उसमें भेजता है, वो सिग्नल कलेक्टर होता है। तो पैराबॉलिक इजीली फोकस कर पाता है किसी भी ray of light, electromagnetic wave को, लेकिन फ्लैट प्लेट वैसा नहीं करेगा। तो इसको वहां यूज करोगे जहां कम पावर की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, अब यहां से आप लिक्विड को हीट कर सकते हो। पता है मैंने कहां पे, हां जब मैं बैंगलोर पहले रहता था ना दो हज़ार तेरह में, तो हमारी छत पे लगा हुआ था सोलर वाटर हीटर। तो वहां एक सोलर पैनल था लंबा सा, उसके पीछे एक पानी की टंकी थी, तो जो भी हीट कलेक्ट होती थी वो उस पानी की टंकी में पानी को गर्म कर देता था। ठीक है, तो यहां पे प्रॉपर इंक्लिनेशन पे रखना है। जैसे मान लो मेरे सामने से ऐसे इधर से सूरज आ रहा है, तो ये जो है ना ऐसे रहना चाहिए इंक्लाइंड, ताकि सनरेज ऐसे गिरे। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल से दिखाता हूं, let me show, let me take a book. देखो जैसे हमने ऐसे रखा, ये मान लो ये सोलर पैनल है, इसमें रिफ्लेक्शन ही इतना आ रहा है, चलो ये मान लो सोलर पैनल है, हमने ऐसे रखा, तो इस पे ना सनलाइट जितना परपेंडिकुलर गिरेगी, जितना परपेंडिकुलर गिरेगी उतना हमको बेनिफिट है, जितना परपेंडिकुलर गिरेगी उतना हमको बेनिफिट है, इसीलिए इसको प्रॉपर एंगल पे रखना जरूरी है। ठीक है, तो इसको पानी गर्म करने में काम में ले सकते हो। Solar water heaters are very very popular. ठीक है, स्पेस हीटिंग कर सकते हो, स्पेस कूलिंग, यानी स्पेस में भी बेटा जो आपको इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो सोलर से ही बनती है। आपने देखा नहीं है बड़ी बड़ी सैटेलाइट दिखाते हैं स्पेस में, उनके साइड में ऐसे पैनल लगे रहते हैं, वो पूरे क्या है, सोलर पैनल ही तो हैं। तो यहां एफिशिएंसी कितनी होती है, कलेक्शन एफिशिएंसी, यानी कितनी हीट कलेक्ट करता है। तो अगर इस पे एक्स अमाउंट ऑफ हीट गिरती है तो ये उसका पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स एक्स तक जमा कर लेता है। अभी भी बैंगलोर ही रहता हूं, लेकिन दो हज़ार तेरह के बाद दो हज़ार बीस में आया हूं ना, दो हज़ार तेरह से चौदह रहा, फिर दो हज़ार बीस में आया। ठीक, अच्छा ये डायग्राम देख लेते हैं एक बार। देखो ये ग्लास कवर है, ऊपर से ग्लास कवर्ड रहता है जिससे सनलाइट पास होगी, अंदर कॉपर ट्यूब है, और फिर क्या है, एब्जॉर्बर प्लेट है, थर्मल इंसुलेशन है और एल्यूमिनियम केसिंग है। थर्मल इंसुलेशन इसलिए कि हीट इसके अंदर से ट्रैवल ना कर पाए, एब्जॉर्बर प्लेट जो सनलाइट को एब्जॉर्ब करेगी, और कॉपर ट्यूब जिसमें आप वाटर को हीट कर सकते हो।
फोकसिंग और कंसंट्रेटिंग कलेक्टर, जैसा मैंने अभी बताया, देखो ये सनरेज जो गिर रही है ना, इनको कलेक्ट करना है आपको, तो ये रिफ्लेक्ट कर करके एक जगह फोकस कर दे रहा है। ये देखो, ये जो पानी का पाइप है ना, तो यहां से जितना भी रिफ्लेक्शन हो रहा है इस सोलर पैनल से, वो सारा का सारा किस पे जा रहा है? पानी के पाइप पे। जैसे आपने अच्छा कभी बचपन में ऐसा एक्सपेरिमेंट नहीं किया क्या? अरे ब्लू कलर का तो होता है, उसके ऊपर ग्लास की कवरिंग दी जाती है। सुनो मेरी बात, कभी बचपन में ऐसा एक्सपेरिमेंट किया है? वो जो मैग्नीफाइंग ग्लास होता था उससे कागज जलाते थे, किया होगा ना? सूरज की किरणों को उस पर फोकस करके उससे कागज हम जला देते थे। तो बेसिकली आप वहां क्या कर रहे थे? सनलाइट को फोकस करके उस पेपर का टेम्परेचर रेज कर रहे थे। अब पानी के लिए भी तो हम यही कह रहे हैं कि आप सनराइज को सन सॉरी सनरेज को एक जगह फोकस कर दो, वो है पानी के ट्यूब पे, ठीक है। To achieve temperatures higher than achievable by flat plate collector, focusing collector are used, ठीक है। तो ये सौ से दो सौ डिग्री तक का आपको टेम्परेचर दे सकता है। इसको स्टीम इंजन और टरबाइन में भी यूज कर सकते हैं। अब आप ये सोचो ना, सौ से नीचे टेम्परेचर पे पानी उबलता ही नहीं है, तो इसीलिए तो सौ से ज्यादा चाहिए स्टीम बनाने के लिए। तो वहां पे आपको क्या चाहिए? पैराबॉलिक चाहिए, not not a flat plate collector. अब यहां पे बेटा देखो, इनको रोटेट करना पड़ेगा सूरज के साथ साथ। You have to rotate it with the motion of sun. Sun जैसे जैसे रोटेट करे, सन का मोशन हो या ये सन तो मूव नहीं करेगा, अर्थ ही मूव करेगी, बट बेसिकली सूरज से जैसे जैसे आपका एंगल बदल रहा है वैसे वैसे इसे भी रोटेट करो। तो इसके अंदर ना सेंसर लगा देते हैं, ये ऑटोमेटिकली रोटेट करता है। इसको हम लोग रोटेट नहीं कराते हैं, हम लोग बस यहां पे क्या लगाते हैं? सेंसर लगाते हैं, ठीक है। अब बेटा देखो, अगर एक पॉइंट पे फोकस करा रहे हो, जैसे आप मैग्नीफाइंग ग्लास में करते थे, तो हजार डिग्री तक का भी टेम्परेचर मिल सकता है, ठीक है। जैसे देखो यहां तो आपने पूरे पाइप पे टकराया है ना, एक पॉइंट पे नहीं है। अगर एक पॉइंट पे टकराती रहती ना सूरज की किरणें, तो उस पॉइंट का टेम्परेचर आप हजार डिग्री तक भी ले जा सकते थे। ड्रॉबैक क्या है? Energy per unit area low है। देखो बेटा ये सबसे बड़ा सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। क्यों? इसका मतलब है अगर आपको एप्रिशिएबल अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए तो आपको बहुत बड़े बड़े सोलर पैनल लगाने पड़ेंगे, छोटे मोटे सोलर पैनल से काम नहीं चलेगा। फिर दिन के कुछ ही समय में चल सकता है, पूरे दिन तो नहीं सनलाइट मिलेगा। क्लाउडी या हेजी एटमॉस्फेरिक कंडीशन हुए तो कम हो जाएगा पावर जनरेशन, और एनर्जी को स्टोर भी करना पड़ेगा in the form of battery, क्योंकि देखो सोलर एनर्जी डी सी होती है, तो आप इसको ना डायरेक्टली ग्रिड से नहीं जोड़ सकते, तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा बैटरी की फॉर्म में, फिर बैटरी को ए सी में कन्वर्ट करके ग्रिड से जोड़ोगे। तो solar power needs to be stored. अब आ जाते हैं विंड पावर जनरेटर पे। विंड पावर जनरेटर, तो देखो, winds are caused by solar heating of atmosphere and they carry enormous energy. हवाएं चलती हैं जब एटमॉस्फेयर में गर्मी पैदा होती है और इन हवाओं में बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी होती है। वो गाना नहीं सुना, ले जाएं मुझे हवाएं हवाएं हवाएं, ऐसा आता है ना, ले जाएं जाने कहाँ। तो वैसे ही तो बेटा ये जो हवाएं चलती हैं ना, ये आपकी टरबाइन को भी रोटेट कराती हैं, सही है। वो अच्छा तुमने मेरा कभी सिंगिंग टैलेंट नहीं देखा, वरना तुम क्लास आना छोड़ दोगे। मेरे घर वाले तो परेशान ही हैं। अब देखो, लेकिन यार ये जो हवाएं होती है ना, ये नॉन स्टेडी होती हैं, ये नॉन स्टेडी है, रिलाई नहीं कर सकते। हवा चली चली नहीं भी चली, कभी गर्मियों में रात में सो गए, पता चला बाहर सो गए और हवा ही नहीं चली, रात भर गर्मी में मच्छरों में परेशान हो गए। तो और दूसरी बात, यहां वाइड वेरिएशन होती है स्पीड और डायरेक्शन की। हो सकता है हवा एक दिशा में चले, हो सकता है दूसरी दिशा में चले, हो सकता है तेज चले, हो सकता है धीरे चले। तो भैया हवा का कोई भरोसा नहीं है। वाह रे वाह, डबली फेड इंडक्शन जनरेटर मैं तुम्हें पावर प्लांट में समझाऊं, वाह रे। मतलब भाई सजेशन भी तो ऐसा लाया करो, ये कम है। तुमने बोला कि सर सोलर पावर से सैटेलाइट कैसे चल रही है वो समझा दो सर सैटेलाइट दिखा के। क्या करूं तुम लोगों का। चलो विंड टरबाइन, विंड टरबाइन में क्या होता है, जैसे आप विंड मिल बनाते थे ना बचपन में, उसी का बड़ा उसी का बड़ा वर्जन है। तो यहां पे विंड मिल में जो पंखे होते हैं, जो ये आपके ब्लेड्स होते हैं, इन पे जब हवा टकराती है तो ये ब्लेड घूमते हैं। अब गेस करो ये ब्लेड किससे जुड़ा होगा, बताओ किससे जुड़ा होगा? अरे भाई जनरेटर के शाफ्ट से, जनरेटर के शाफ्ट से जुड़ा होगा। जनरेटर का शाफ्ट घूमा, शाफ्ट घूमा तो बिजली पैदा हो गई, सिंपल है। देखो, blowing wind spins the blade on a wind turbine, when blows a pocket of low pressure is formed on the downside and pulls the blade towards it. बेटा ये कुछ भी नहीं है, ये बर्नौलीज इक्वेशन है। जब हवा ब्लेड के ऊपर और नीचे अलग अलग स्पीड से जाती है तो प्रेशर ऊपर और नीचे अलग अलग होता है। जब प्रेशर अलग अलग होगा तो उस पे फोर्स लगेगा। ऐसे सोचो, बर्नौलीज इक्वेशन ये कहता है, मान लो ये ब्लेड है, यहां से हवा गई एक वेलोसिटी से, नीचे से गई दूसरी वेलोसिटी, जहां वेलोसिटी ज्यादा वहां प्रेशर कम, और जहां वेलोसिटी कम वहां प्रेशर ज्यादा। अरे बाप रे, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो इस तरह से क्या होता है कि प्रेशर जब अलग अलग होता है, प्रेशर जब अलग अलग होता है तो उससे होगा क्या, उससे बेटा आपका टरबाइन का ब्लेड रोटेट करता है, टरबाइन का ब्लेड रोटेट करता है, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है, ये ब्लेड बहुत धीरे धीरे घूम रहे होते हैं। अब ऑब्वियसली आपको जनरेटर के शाफ्ट को कितनी स्पीड पे घुमाना है, सिंक्रोनस स्पीड पे, यानी स्पीड को आपको चेंज करना पड़ेगा, जिसको आप करते हो by means of gear. Gear क्या करता है, स्पीड को स्टेप अप या स्टेप डाउन, ठीक है। अब रोटेटिंग शाफ्ट जनरेटर को घुमाता है जो कि एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी पैदा करता है। अब दो तरह की विंड टरबाइन होती है, horizontal axis and vertical axis. एक तो टरबाइन देखो यार, इसको रख देते हैं, बड़ा फ्रेजाइल पार्ट है। एक तो टरबाइन ऐसे देखो, ये वर्टिकल एक्सिस है, वर्टिकल एक्सिस पे अगर ये टरबाइन ऐसे घूम रही है तो that is vertical axis. एक ऐसे ये हॉरिजॉन्टल टरबाइन, ठीक है, इसकी एक्सिस हॉरिजॉन्टल है आपकी तरफ, तो that is a horizontal axis wind turbine. दो तरह की टरबाइन होती हैं। तो ये वाली कौन सी है बताओ, ये वाली कौन सी है जो फिगर में है? This is horizontal axis, horizontal axis wind turbine. तो देखो ये दिखा रखा है ना, ये रोटर है, ये क्या है, रोटर है आपका। रोटर के बाद ये गियर ड्राइव ट्रेन है, जिसके बाद जनरेटर लगा हुआ है, जनरेटर लगा हुआ है। Main rotor shaft and electrical generator are kept at the top of the tower and must be pointed to the wind. Generator का शाफ्ट विंड की तरफ होना चाहिए। Turbine blades are made stiff so they are not pushed into the tower. यानी कि भाई टरबाइन का ब्लेड ऐसा ना हो कि हवा के प्रेशर से ये ऐसे मुड़ के टावर में घुस जाए, समझ रहे हो ना। ब्लेड जैसे हल्के मटेरियल का बनाया, जैसे हमारा घर का पंखा होता है वो बहुत पतला लेयर होता है, उस पर अगर प्रेशर लगाओगे ना तो वो बेंड हो जाएगा, बेंड होके सीधा टावर में ही घुस जाएगा। तो यहां पे बेटा turbines used in wind farms, wind farms are used for commercial production of electrical energy and they are pointed to wind by computer controlled motor. जैसे अभी हमने सोलर में बोला ना कि सोलर कलेक्टर को साथ साथ घुमाना पड़ेगा सूरज के, सेम वे में यहां जैसे जैसे विंड की डायरेक्शन चेंज होगी आपको अपने ब्लेड्स की डायरेक्शन भी बदलनी पड़ेगी। ब्लेड घूमते हैं दस पॉइंट बाईस आर पी एम से और बाईस आर पी एम से, जब स्पीड घूम जाती है नब्बे मीटर पर सेकेंड। जब हवा की स्पीड नब्बे मीटर पर सेकेंड होगी ना, तब आपके ब्लेड घूमेंगे बाईस आर पी एम से। यार वो सब कंस्ट्रक्शनल एस्पेक्ट है रजत बेटा, वो मैकेनिक्स पे बेस्ड है, not anything related to electrical. अब हॉरिजॉन्टल, तो यहां पे देखो शाफ्ट वर्टिकल है, ये शाफ्ट हो गया ना, ये शाफ्ट आपका वर्टिकल है, इसके चारों तरफ ब्लेड रहेंगे, इसके चारों तरफ ब्लेड रहेंगे। तो यहां पे आपको ना विंड की तरफ पॉइंट करने की जरूरत नहीं है, विंड की तरफ पॉइंट करने की जरूरत नहीं है। तो यहां पे विंड डायरेक्शन अगर वेरिएबल है तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस वाली ज्यादा फायदा देती है। तो यहां पे बेटा It is difficult to mount vertical turbine at a height, so they are mounted near the base. तो बेटा आपने देखा भी होगा कई बार, जैसे छत हो गई, छत पे आपको ना horizon sorry vertical axis wind turbine दिखेगी, इसकी ऊंचाई बहुत ज्यादा नहीं होती है, सरफेस के पास ही होती है, इसको ऊंचा नहीं ले जा सकते वरना ये जो शाफ्ट है ना, ये इसको जब ये रोटेट करेगी तो इसका इनर्शिया, इसका टॉर्क नहीं झेल पाएगा, इसीलिए इसको नीचे ही रखा जाता है, ऊंचाई पे नहीं ले जाते। अब आ जाओ भाई last power plant, diesel power plant. Diesel power plant का यूज क्या होता है? स्टैंड बाय प्लांट होता है, पीक लोड प्लांट होता है, इमरजेंसी प्लांट, मोबाइल प्लांट, ठीक है। डीजल पावर प्लांट बेटा वही है, डीजल पावर प्लांट वही है जहां आपका घरों में जनरेटर नहीं देखा, घरों में जनरेटर नहीं देखा, बताओ घरों में जो जनरेटर होता है उसमें क्या होता है? तो बेटा सुमित यही तो हमने ड्रॉबैक लिखा था, विंड टरबाइन की जो पावर है वो कंटिन्यूटी नहीं देती है। विंड हो गया, सोलर हो गया, ये लोग सारा दिन चौबीस घंटे नहीं चल सकते, तो इनकी एनर्जी को या तो आप स्टोर करो, ऐसा करो, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, घर में जो जनरेटर वगैरह लगाते हो, ऑफिसेज में जो लगते हैं वो डीजल पे ही तो चलते हैं, वही डीजल इलेक्ट्रिक स्टेशन है, इसीलिए तो बोला मोबाइल। शादियों में देखा नहीं है वो पीछे टेम्पो में चढ़ा के ले जाते हैं और पीछे एक सिंगर गाना गा रहा होता है, बड़ा बेसुरा सा होता है, लेकिन वो गा जरूर रहा होता है, पूरा पूरा मतलब वो टैलेंट निकाल देता है वहां पे। और बारातियों को क्या, आधे से ज्यादा तो दारू पी के आते हैं, तो वो तो नाचते हैं, चाहे कोई भी गा ले, गाना बंद भी कर दोगे तो भी नाचेंगे। अब देखो कंपोनेंट क्या है, डीजल इंजन। डीजल इंजन ना प्राइम मूवर का काम करेगा। डीजल इंजन के अंदर डीजल की मदद से कंबशन कराया जाएगा। Engine fuel supply system, diesel engine में भैया सप्लाई फ्यूल कैसे जाएगा, उसके लिए supply system. Air intake system, जैसे बाइक में होता है ना, बाइक के अंदर कहते नहीं हो four stroke engine, two stroke engine, तो वही इंजन चाहिए जिसमें कंबशन होता है फ्यूल का। फ्यूल के कंबशन के लिए आपको एयर भी चाहिए, तो एयर इनटेक सिस्टम होगा, एग्जॉस्ट होगा। बाइक से ही कंपेयर कर लो, बाइक में पीछे जो होता है वहां पे एग्जॉस्ट होता है ना। कूलिंग सिस्टम, ल्यूब्रिकेशन सिस्टम, ये मोबिल ऑयल डालते हो। स्टार्टिंग सिस्टम, स्टार्ट करते हो किक मार के या फिर ऑटो स्टार्ट भी होता है, और जनरेटर। तो एक चीज सोचो, ये पूरी की पूरी बाइक का इंजन आपके लिए खोल दिया, सोचो तो खोल दिया ना पूरा का पूरा बाइक का इंजन, समझ रहे हो। डीजल इंजन चाहिए, उसके अंदर फ्यूल डालने के लिए इंजेक्शन सिस्टम चाहिए, उसके अंदर एयर का इनटेक सिस्टम चाहिए, एग्जॉस्ट निकालने का सिस्टम चाहिए, स्टार्टिंग के लिए एक स्टार्टिंग मैकेनिज्म चाहिए, जो ज्यादातर आज के टाइम में बैटरी से किया जाता है। हमारे जो ऑफिसेज में, घरों में भी जो जनरेटर होते हैं ना, वहां उसे स्टार्ट देने के लिए बैटरी यूज करते हैं। अब देखो स्कीमेटिक क्या है।
स्कीमेटिक क्या है, फ्यूल टैंक है, फ्यूल टैंक से डे टैंक, डे टैंक का मतलब है ये टेम्परेरी स्टोरेज है, ये बड़ा स्टोरेज है और ये टेम्परेरी स्टोरेज है। आपने डे टैंक में फ्यूल डाला, उसने एयर लिया और डीजल इंजन में कंबशन हो गया। कंबशन के साथ साथ आपको ल्यूब्रिकेंट ऑयल लेना पड़ेगा, क्योंकि बेटा पिस्टन होते हैं तो पिस्टन की स्मूथ मूवमेंट के लिए ल्यूब ऑयल लगता है, और ल्यूब ऑयल के लिए आप ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल टैंक भी लगा सकते हो। ठीक है, यहां से साइलेंसर से आप एग्जॉस्ट से निकाल दोगे, आवाज नहीं होनी चाहिए जनरेटर में, और एग्जॉस्ट आप सर्ज टैंक के थ्रू कूलिंग टावर से निकालोगे। सर्ज टैंक और कूलिंग टावर का आप यूज करोगे एग्जॉस्ट, क्योंकि गर्म होता है। बाइक में तो थोड़ा ही एग्जॉस्ट पैदा होता है, यहां ज्यादा होगा। ठीक है, तो बेटा यहां पे डीजल इलेक्ट्रिक पावर प्लांट के लिए मैकेनिकल पावर जनरेट करने के लिए जनरेट करने के लिए आपको क्या चाहिए होता है? आपको चाहिए होता है एक डीजल इंजन। यार देखो अभी मूड ऑफ मत करो धोनी मेरे भाई, पढ़ाने में आज बड़ा मजा आ रहा है, पढ़ा लेने दो, है ना। तो ये जो मैकेनिकल पावर है ये जनरेटर चलाने के काम में आती है, जिससे कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी पैदा होती है। ठीक है, और इलेक्ट्रिकल एनर्जी पैदा करेगा कौन? जनरेटर। वो डीजल जनरेटर ही तो है। अरे रजत, तुमने बाइक की कभी एड नहीं देखी क्या? उसके अंदर पिस्टन चलते हुए दिखाते हैं। तो बेटा पिस्टल क्या, पिस्टन क्या करता है, पिस्टल बोल रहा हूं, पिस्टल तो जान ही लेती है। पिस्टन ना ऑयल को कंप्रेस करता है कंबशन के लिए। तो जब पिस्टन ऑयल को कंप्रेस करता है तो वो ऐसे ऊपर नीचे मूव करता है। अब पूरा इंजन तो देखो भाई, मैं मैकेनिकल वाला हूं नहीं जो पढ़ा पाऊं, जितना मैंने टीवी पे देखा है बता रहा हूं। ऊपर नीचे मूव करता है तो उसकी स्मूथ रोटेशन के लिए उसको चारों तरफ से घेरा मिलना चाहिए, किसका? ल्यूब्रिकेंट ऑयल का। ठीक है, अब सिलेक्शन ऑफ साइट, फिर देखो वही घिसी पिटी बात आ गई, near to load centre, availability of land, availability of water, क्योंकि कूलिंग टावर चाहिए, फाउंडेशन मजबूत होनी चाहिए, ठीक है, fuel transport, local condition, noise pollution, noise तो ये पैदा करेगा। ठीक है, एडवांटेजेस क्या है भाई? सिंपल है, डिजाइन काफी सिंपल है, पोर्टेबल है, शादियों में भी यूज होता है, घरों में भी, क्विक स्टार्ट है, कुछ ही सेकंड में स्टार्ट हो जाता है, आपने देखा ही है। ठीक है, तो यहां पे इनको स्टार्ट और स्टॉप जब मर्जी आए तब कर सकते हो। कूलिंग भी काफी इजी है, कूलिंग इसका बहुत इजी होता है। इनिशियल कॉस्टिंग बाकी के सभी पावर प्लांट से कम है, थर्मल एफिशिएंसी ज्यादा है कोल वाले से। यहां पे स्टाफ कम चाहिए, एक बंदा चाहिए बटन दबाने के लिए। ओवरऑल कॉस्ट काफी कम है स्टीम के मुकाबले, कॉस्टिंग इसकी काफी कम है स्टीम के मुकाबले।
लेकिन अब नुकसान क्या होंगे भाई? नुकसान ये होंगे, cost of diesel is very very high as compare to coal. Coal से महंगा आता है, ठीक है, इसीलिए डीजल पावर प्लांट को बहुत ज्यादा नहीं चलाया जाता। इसके जगह इसको कब यूज करते हैं? पीक लोड पावर प्लांट की तरह, यानी जब इमरजेंसी हो जाए ना तभी चालू करो। घर में आप कभी जनरेटर चालू करके छोड़ते हो? नहीं छोड़ते, क्योंकि खर्चा आएगा। आप तब चालू करते हो जब लाइट चली जाती है। तो ये स्मॉल पावर रिक्वायरमेंट में ज्यादा देखा जाता है। कॉस्ट ऑफ ल्यूब्रिकेंट भी हाई होती है। बेटा मैं ही पढ़ाऊंगा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, और कौन पढ़ाएगा? मेंटेनेंस काफी कॉम्प्लेक्स होता है और कॉस्टिंग हाई हो जाती है, ठीक है। ओवरलोड में यार अच्छा काम नहीं करता, लंबे समय तक ओवरलोड नहीं कर सकते। ल्यूब्रिकेशन का कॉस्ट हाई है, मेंटेनेंस के चार्जेस भी हाई है, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन पे आ जाओ। Out of the following plant categories which of the following are the base load power plant? फटाफट बेटा, वो उसका मैकेनिज्म है, अब मैं उसका मैकेनिज्म चालू करने का थोड़ी ना तुमको पढ़ाऊंगा यहां पे। Thank you अंकित बेटा। चलो बनाओ इसको। इसमें से कौन से बेस लोड पावर प्लांट है? फटाफट, मैंने बताया था। सेम टू you Nitin बेटा। बाकी कल तो मैं होली क्या मना पाऊंगा, कल का दिन तो मेरा बहुत हेक्टिक है, सुबह से रात तक पैक्ड है। परसों का मैंने लाइट रखा है। और अभी देखो कोई नया सब्जेक्ट स्टार्ट नहीं कर रहा आपके लिए ना, कुछ अब हटके करेंगे। साढ़े नौ वाला स्लॉट मेरा खाली हो गया ना, तो इसमें आपके लिए कुछ नया करूंगा। अभी पावर इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं पढ़ा रहा, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ टाइम बाद पढ़ाऊंगा। तो देखो न्यूक्लियर है base load, run off river है बेस लोड, तो first and second A. Pump storage और डीजल, पंप स्टोरेज और डीजल क्या है? Peak load. बेटा ये लास्ट क्लास है पावर सिस्टम की, पीक लोड, ठीक है। चलो diesel power plant is mainly used, फटाफट आंसर देते जाओ। Diesel power plant is mainly used as, बहुत बढ़िया, D, peak and stand by. Stand by माने अगर अगर कोई आपका बैठ गया जनरेटर तो ये काम कर देगा, ठीक है। What does heating and cooling of the atmosphere generates, ठीक है, हीटिंग और कूलिंग ऑफ एटमॉस्फेयर क्या जनरेट करता है? चलो नया मत करना, मतलब हीटिंग और कूलिंग क्या जनरेट करता है एटमॉस्फेयर का?
बताओ। ये करता है रेडिएशन करंट, हीट रेडिएशन से फ्लो करेगी ना, नहीं कन्वेक्शन से करेगी, सॉरी एटमॉस्फेयर में तो कन्वेक्शन से जाएगी, तो answer will be C, convection. बहुत बढ़िया। The gas turbine power plant uses which of the following fuel? जल्दी से बता दो, गैस गैस वाला पावर प्लांट कौन सा फ्यूल यूज करता है? अभी बताया था क्या यूज करता है? Mainly use which of the following fuel, mainly क्या करता है? डी, बहुत बढ़िया। Natural gas and liquid petroleum, liquid petroleum ये बी वाले हैं, ठीक है। चलो, और ये हो गया पावर सिस्टम समाप्त। अब बेटा देखो, अगर आप अंकित ईएसई कोड से अनअकैडमी आते हो तो वन ईयर फीस है twenty seven two twenty five, eighteen months thirty four six fifty, two years thirty nine six hundred. मैं सजेस्ट करूंगा टू ईयर्स के लिए आ जाओ, विदाउट इंटरेस्ट ईएमआई मिल जाएगी और इसके अलावा आपका पूरा syllabus coverage with revision with test सब कुछ हो जाएगा। और आइकॉनिक पे जाओगे अंकित ईएसई के साथ तो वन ईयर फीस होगा forty five two twenty five, two year sixty six six hundred. Two year के लिए जाओ, per month cost is minimum and you can avail it on E M I without interest, ठीक है। और ये है मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल जिस पे आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो and you can even send me messages. और मेरा Telegram channel T dot M E slash gate A I R one. इसके अलावा बेटा आप मुझे मैसेज अगर सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कोई बात करनी है तो कॉल कर सकते हो seven zero eight nine zero four seven five six one. बिल्कुल ईएसई का कंप्लीट सिलेबस होगा, टेक प्लस नॉन टेक। और इसके अलावा आप जो है ना मेरे को फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो S S G I I T से, ठीक है। सो thank you everybody. इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना यार, पूरी प्लेलिस्ट शेयर कर देना ज्यादातर बच्चों के साथ, ताकि सबको पूरा पावर सिस्टम पढ़ने का मौका मिले। Thank you everyone.